हेलो नमस्कार साथियों, मैं विकास आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं विजडम परिवार में। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम हर सुबह बात करते हैं किसकी, Question Of The Day की बात करते हैं और आज का क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे है जो कि बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। एग्जाम में लाखों बार पूछा जा चुका है कि इसमें से सबसे लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा है बॉडी का। किडनी सबसे लार्जेस्ट है क्या, ब्रेन सबसे लार्जेस्ट है क्या, लीवर सबसे लार्जेस्ट है क्या और स्किन सबसे लार्जेस्ट है क्या। जिन व्यक्तियों को आंसर पता है तुरंत से आंसर पुट कर देंगे और जिनको नहीं पता है वो एक मिनट के लिए गहरी सांस लेकर अपने पूरे दिमाग की कंसंट्रेशन बोर्ड पर डालेंगे और हर शब्द को सुनने की कोशिश करेंगे। ध्यान दें, आपसे पूछा जाता है बार बार कि बॉडी का क्या पूछ रहा है एग्जामिनर। आपसे बार बार एग्जामिनर कह रहा है कि बॉडी का क्या बताओ, बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन बताओ। और लार्जेस्ट ऑर्गन की बेटा जब जब बात हो तो दिमाग में एक ही चीज फीड करके रखो, स्किन होती है। वो क्या होती है साथियों? स्किन होती है जो कि 22 स्क्वायर फीट के अंदर लगभग फैली हुई है। कितने? लगभग 22 स्क्वायर फीट के लगभग और अप्रॉक्सीमेटली 3 से 4 किलो के लगभग इसके अंदर क्या होता है, वजन होता है। इस जानकारी को अपने दिमाग में रखें। अगर अब क्वेश्चन पलटकर वो ऐसा कह दिया होता कि इंटरनल लार्जेस्ट ऑर्गन के बारे में बताओ, इसके बारे में बताओ भाई, इंटरनल लार्जेस्ट ऑर्गन के बारे में बताओ, तो ये जानकारी बदल जाती और जानकारी बदलकर दूसरा ऑर्गन बन जाता जिसे कि हम क्या नाम देते, तो आपका जवाब है जिसे कि हम लीवर नाम दे देते। तो सर किडनी भी कोई ऑर्गन है क्या, ब्रेन भी कोई ऑर्गन है क्या? बिल्कुल है। किडनी वो ऑर्गन होता है जो आपके ब्लड का फिल्ट्रेशन कराने के लिए जिम्मेदार है, ब्लड को फिल्टर कराता है और ब्लड में से जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं उन्हें बाहर निकालकर ब्लड का फिल्टरेशन करते हुए, ब्लड का फिल्ट्रेशन करते हुए उस वेस्ट से क्या बनवाता है, यूरिन का फॉर्मेशन कराने के लिए किडनी जिम्मेदार होती है। किडनी बीन शेप की होती है और नंबर में दो होती है, लेफ्ट और राइट किडनी के नाम से जाना जाता है। इन दोनों ही किडनी के ऊपर एक ग्लैंड पाई जाती है जिसे कि एड्रिनल ग्लैंड के नाम से जाना जाता है। जानकारी को समझें। उसके बाद में ब्रेन की विस्तृत जानकारी आप पढ़ते ही हैं कि ब्रेन तो वो है जो बॉडी को कंट्रोल करके रखने का काम करता है। जानकारी समझें, आपने आशा करता हूं पूरी जानकारी समझ में आई होगी। तो यहां क्या पूछा गया है, लार्जेस्ट ऑर्गन पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, इसका आंसर तो डी रहने वाला है।
ठीक है, अब छोटी सी जानकारी और समझें। कई लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन घूम रहा है कि सर ब्रेन में और माइंड में थोड़ा फर्क बताइए। तो ध्यान दें, ब्रेन जो होता है साथियों ये हमें फिजिकली प्रेजेंट नजर आता है, जिसे हम हाथ लगाते हैं, पर माइंड एक फिजिकली प्रेजेंस नहीं होती है। क्लियर बात है क्या? अरे हाँ या नहीं? इसका मतलब ये कोई एक एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर होती है, जबकि यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हाँ या नहीं? बात समझ में आ रही? ब्रेन सब में समान है और ब्रेन में क्या होता है, वजन होता है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली हम डेढ़ किलो बता देते हैं, साढ़े तेरह सौ ग्राम हम बता देते हैं, जबकि माइंड का ऐसा कोई वजन नहीं होता है। जो चीजें सारी हमें याद रहती है वो माइंड में रहती है कि ब्रेन में रहती है? तो जानकारी को समझें और वो सारी चीजें माइंड में होती है। आशा करता हूं इस सारे क्वेश्चन की जो जर्नी थी वो आपने एंजॉय करी होगी और कुछ नई लर्निंग स्किल्स विजडम के साथ में पाई होगी। अगर एक शब्द भी नया सीखा है तो इस बात को अपने दोस्तों को भी बताओ कि यहां हमारे साथ जुड़ो और कुछ नया हर सुबह उठते ही हर सुबह की शुरुआत के साथ में एक नया क्वेश्चन पाओ। धन्यवाद आप सभी का, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए शुक्रिया।